Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे नवरात्रों में खाया जाने वाला सिंघाड़े के आटे का हलवा। ये देखने में बिल्कुल आटे के हलवे जैसा ही लगता है, लेकिन इसका टेस्ट थोड़ा सा अलग होता है और नवरात्रों में या व्रत में इस हलवे को खूब खाया जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। इसके लिए हमने एक बड़ा चम्मच देसी घी का ले लिया है। घी आप पहले थोड़ी कम मात्रा में ही लें, कम लगे तो बीच-बीच में हम और मिला सकते हैं। और उसके लिए हमने बीच में एक कटोरी आटे की, सिंघाड़े के आटे की डाली है। इसको हम धीमी धीमी आंच पर भूनते रहेंगे। जैसे जैसे आटा भुनता जाएगा वो घी को छोड़ता रहेगा और घी की मात्रा इसमें ज़्यादा दिखने लग जाती है। इसलिए शुरू में थोड़ा ही घी डालें, कम लगे तो हम बीच में और डाल सकते हैं। अभी मैंने जितना घी डाला है वो पूरा सफिशिएंट है, इसमें हमें और घी डालने की ज़रूरत नहीं है। तो हम इसको लगातार चलाते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक भूनेंगे। इस आटे का कलर आटे की तरह से, गेहूं के आटे की तरह से ब्राउन नहीं दिखता है, थोड़ा सा कम ब्राउन दिखता है। जब इसमें पानी डल जाता है तो इसका सही कलर दिखाई देता है। तो इसी तरह से हम इसको लगातार चलाते हुए हमने इसको भून लिया है और ये देखिए इसने घी को छोड़ दिया है। तो बिल्कुल पतला सा हमारा ये घोल बन गया है। तो अब ये लगभग हमारा आटा तैयार हो गया है, भुन गया है। तो अब हम इसमें डालेंगे पानी। पानी आप इसमें थोड़ा सा गर्म करके भी डाल सकते हैं और ऐसे ठंडा भी डाल सकते हैं, तो इससे कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं आती है। लेकिन पानी जैसे हम डालते हैं तो इसको हिलाते रहना ज़रूरी है। अब ये मैंने इसमें ठंडा पानी ही डाला है, तो ठंडा पानी डालने से भी ना इसमें गुठलियाँ पड़ेंगी और ना ही कोई दिक्कत आएगी। तो ये देखिए कितने अच्छे से ये मेल्ट हो गया है और हम इसको लगातार चलाते हुए पकाएंगे। इस हलवे को बनने में ज़्यादा समय नहीं लगता है, कुल पाँच या सात मिनट में ही ये बनकर तैयार हो जाता है। अब हम इसमें डालेंगे चीनी। मैं यहाँ पर चीनी की जगह पर देसी खांड का इस्तेमाल कर रही हूँ और इसके लिए मैंने जितना आटा लिया था उतना ही चीनी या खांड, जो भी आप मीठे में इस्तेमाल करें, उतनी ही बराबर की मात्रा में डालेंगे तो मीठे का टेस्ट ठीक आता है। अगर आप ज़्यादा मीठा खाना चाहें तो अपने अनुसार चीनी की मात्रा को कम या ज़्यादा कर सकते हैं।
तो अब ये हमारा हलवा बिल्कुल अच्छे से पक गया है, तैयार हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे कुछ अपनी पसंद के ड्राई फ्रूट। आप इसमें जो भी डालना चाहे डाल सकते हैं। मैंने इसमें काजू और बादाम डाले हैं। आप इसमें किशमिश भी डाल सकते हैं, पिस्ता भी डाल सकते हैं, जो आपकी इच्छा हो वो डाल सकते हैं। और ना डालना चाहे तो वो भी आप स्किप कर सकते हैं। घर में मौजूद हो ये सब चीज़ें तो आप डाल सकते हैं, नहीं तो स्किप कर लीजिए। और अब हमने इसको एक बर्तन में निकाल लिया है और देखिए कितना अच्छा ये हमारा हलवा बन के तैयार हुआ है। तो वीडियो अगर आपको थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिए। तो मिलते हैं इसी तरह की अगली किसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।